गौमुख से लेकर के गंगा सागर तक 2025 किलोमीटर गंगा नदी को अपने पैरों से चल कर के नापा। फिर हमें किसी ने सलाह दिया कि आप हिंदी सीखो और संस्कृत सीखो, चूँकि सारा ज्ञान जो है वो संस्कृत भाषा में है। तो सोमनाथ में मेरा बारहवां ज्योतिर्लिंग हुआ था, तो यहाँ बताया गया कि मैं काशी जा रहा था संस्कृत पढ़ने के लिए। संस्कृत वैसे मैं घर में हम जब रहते थे तो हमारे यहाँ एक पंडित जी आते थे हमको कुछ संस्कृत सिखाने के लिए। चूँकि हमारी माँ नहीं थी तो हमारी परवरिश हमारी ग्रैंड मदर ने किया, तो उनको ये चिंता थी कि कहीं बच्चे का संस्कार बिगड़ न जाए, तो एक पंडित जी एक घंटे के लिए हमको संस्कृत सिखाते थे तमिल भाषा के अंदर और अलग-अलग बात में। लेकिन वो हमें कुछ कामयाबी ज़्यादा नहीं मिली थी। बाद में मैंने संस्कृत यहाँ Gujarat में रह के टंकारा में सीखा, हिंदी सीखा, और उसके बाद में हम वहाँ पर रहते थे। हमें पता चला कि इस गांव में ये पूरा जंगल था, यहाँ लोग दिन में आने से उनको डर लगता था। आज बदल गई परिस्थिति इन पंद्रह सत्रह वर्षों के अंदर। तो यहाँ गाय को एक संत जी रखते थे, गर्म पानी पिला देते थे, गाय मर जाती थी, तो धौरा जी बाजू में पोल्ट्री फार्म के लिए उसको भेज दिया जाता था। तो मैं पढ़कर पेपर में बहुत दुखी हुआ। तो 28 दिसंबर 2000 को बच्चों में इस गांव में आया था और यहाँ हमने 5236 गाय की गौशाला बनाई। सूरज निकले एक लाख रुपए रोज़ का चारा लगता था। मैंने यहाँ एक घास की झोपड़ी बनाई और उसी में रहने लगा। इसके बाद में भूकंप आ गया, तो हमें फिर दिल में करुणा आई कि हमें काम करना चाहिए। तो भूकंप में हम गए, एक सौ सैंतीस ट्रक राशन अपने सहयोगियों से लेकर बांटा, पशुओं के लिए 980 ट्रक चारा दिया और वहाँ हमने पांच गांव बनाए, कुरन, घोड़पर, खारी, बेढ़ार और खारोड़ा, और उसके साथ में सत्रह स्कूल बनाए। जो गवर्नमेंट स्कूल डिस्ट्रॉय हो गए थे उसको स्कूल को हमने बनाया। इसके बाद में चार सौ कुएं हमने साबरकांठा जिले के पोसीना क्षेत्र में खुदवाए, छह सौ चेक डैम बनाए। और ये हमारे जो पोरबंदर से आए हैं अर्जुन भाई, इनके क्षेत्रीय एरिया में बखाला आदि गांव में हमने पचास पचास लाख रुपए के काफ़ी तालाब और चेक डैम मुरु भाई मोडवाड़िया के साथ मिलकर काम करके बनाए।
जब मैं काम करने लगा तो अब्दुल कलाम को पता चला कि मैं सब कुछ छोड़ छाड़ कर समाज के लिए काम कर रहा हूँ। वो उन्होंने मेरा संपर्क किया, यहाँ आए और एक महीना मेरे साथ हो रहे हम यहाँ और कच्छ में। खैरनार को पता चला मैं काम कर रहा हूँ तो पाँच बरस यहाँ रहे। केपीएस गिल आए, जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा भी चार महीने यहाँ पर रहे। जनरल अरोड़ा मुझे काफ़ी समझाते थे और उन्होंने मुझे बोले कि आप लेट मिले, बहुत प्यार मिला। उन्होंने काफ़ी हमें सोने का कड़ा हरमिंदर साहब में जाकर पहनाया, मुझे गर्व है। और उन्होंने वहाँ इमोशनल स्पीच दिया कि सिख धर्म में दस गुरु होते हैं और अगर वो गुरुओं की संख्या कम पड़ जाए तो ग्यारहवां गुरु इस बच्चे को बना देना। वो आज तक मैं उनकी बात को भूलता नहीं हूँ। बहुत प्यार करते थे। प्यारे बच्चों, इस तरह से सफ़र शुरू हुआ। तो केपीएस गिल हम दोनों यहाँ घास की झोपड़ी में बैठे थे, विचार कर रहे थे। तो उन्होंने कहा, बेटे, ये गाय भैंस रखना ये कोई मूर्खों का काम है। आप देश के लिए, समाज के लिए कुछ सोचो और पूरे देश में आप एक बार फिर से देखो। उनके साथ हम असम गए, कश्मीर गए और भी स्टेट में गए और हम लोगों ने काफ़ी चिंतन किया। एक दिन उन्होंने कहा कि मुझे आपके साथ दो तीन दिन रहना है और शर्त होगी एक ही बेड पर सोएंगे, एक ही जगह खाना खाएंगे और कोई बात दूसरे से नहीं करेंगे। मैं गया तो उन्होंने कहा एक बहुत बड़ा मंदिर आप बनाओ ताकि लोग दर्शन करने आए, और अगर हज़ार लोग दर्शन करने आते हैं, शाम को दस रुपये डाल जाते हैं तो शाम को दस हज़ार रुपये, लाख रुपए ऐसे मिल जाएंगे आपको। फिर कुछ समय के बाद कहते हैं कि चलो एक बम बनाने की फैक्ट्री बनाते हैं। अलग अलग टाइप के मजाक करते थे। तो हम लोग सो गए। सुबह कहते हैं चलो चलते हैं चंडीगढ़। हम लोग पाँच घंटे का सफ़र किए, रास्ते में कोई बात नहीं किया। फिर कहते हैं चलो शिमला चलते हैं, शिमला गए। फिर उन्होंने कहा बेटा एक मैं आपसे कहता हूँ, आप ज़िंदगी में कभी कोई मंदिर मत बनाओ, कोई आश्रम मत बनाओ, मैं आपसे एक दया की भीख मांग रहा हूँ, आप इस देश के लिए कुछ काम करो। तो हमने काफ़ी सोचा और बोले पहले आप एक स्टडी करो कि देश में क्या-क्या समस्याएं हैं और क्या करना चाहिए। प्यारे बच्चों, हमने तीन महीने का समय लिया, सोचा और पूरे देश में फिर देखा। हमने एक रिपोर्ट बनाया कि इस देश में ग्यारह प्रकार के लोग ऐसे हैं जिनके सुधरने से देश सुधरता है और जिनके बिगड़ने से देश बिगड़ता है। Number one, politician think tank. किसी भी पार्टी में लाखों लीडर होते हैं, लेकिन वो जो पॉलिसी बनाते हैं वो सौ, डेढ़ सौ, पचास लोग मिलकर बनाते हैं और जो वो पॉलिसी तय करते हैं वो पूरी पार्टी इम्प्लीमेंट करती है। तो पहला है सुधार पॉलिटिशियन थिंक टैंक। दूसरा ब्यूरोक्रेट्स। इस देश में आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, आईआरएस ये जो पॉलिसी बनाते हैं, एक करोड़ चौरानवे लाख भारत देश के सरकारी कर्मचारियों की संख्या है, उसमें ये पच्चीस पचास हज़ार लोग क्लास वन अफसर और प्लस ये यूपीएससी के लोग आए हुए लोग, ये जो पॉलिसी बनाते हैं वो पूरे देश पर, समाज पर असर करता है। तीसरा वर्ग है कॉरपोरेट, बड़े-बड़े औद्योगिक घराने। ये लोग ऐसे मौसम वैज्ञानिक होते हैं, वो हर तरफ अपना सही रखते हैं और जो चाहते हैं वो देश में काम करते हैं और करवाते हैं। चौथा वर्ग है टीवी चैनल, पत्रकार, रिपोर्टर्स। ये इनका क्या इंटरेस्ट है, किस लिए काम करते हैं, इसका एक समाज पर बहुत बड़ा असर पड़ता है। पांचवा, टीवी सीरियल फिल्म के मेकर्स, साहित्यकार, आप कैसी फिल्म बनाते हैं, किस तरह से लिटरेचर सोसाइटी को देते हैं और आप कैसे सीरियल बनाते हैं, इसका समाज पर असर पड़ता है। आप देखिए, जब महाभारत रामायण सीरियल चला था, हमने लोगों से सुना कि रोड बंद हो जाते थे। आप किस तरह से सोसाइटी को और मार्गदर्शन करना चाहते हैं, उसका असर पड़ता है। इसके बाद में आपको मैनेजमेंट, मार्केटिंग, एडवर्टाइजमेंट के लोग, आप किस तरह से देश में माहौल बनाना चाहते हैं, इसका एक असर समाज पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जजमेंट, महात्मा गांधी जी ने 1921 में एक आर्टिकल लिखा था हरिजन पेपर में कि जब ये देश आज़ाद होगा, डेमोक्रेसी आएगी, तो वहाँ फोर टाइप के डिफेक्ट्स दिखाई पड़ेंगे। Number one, defects of elections, election में डिफेक्ट्स आएगा। बर्डन ऑफ गवर्नेंस, प्रशासनिक बोझ का आपको असर दिखाई पड़ेगा। तीसरा, इनजस्टिस, अन्याय अत्याचार का होगा। और चौथा ट्रिनी ऑफ रिच, अमीर लोग गरीबों की शोषण करेंगे। तो ये चार प्रकार के डिफेक्ट्स 1921 में गांधी ने लिखा था, ये डेमोक्रेसी में आएंगे। तो इसका हमें इनजस्टिस जो होता है वो लोग को न्याय नहीं मिलता। इसके बाद स्पोर्ट्समैन, स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं, उनके लाइफ से लोग प्रभावित होते हैं और उनके विषय में जानना चाहते हैं। इसके बाद स्कूल के प्रिंसिपल और ट्रस्टी लोग, इनका समाज में काफ़ी असर होता है। तो ऐसे ग्यारह वर्ग के लोग हैं जिनके सुधरने से देश सुधरता है और जिनके बिगड़ने से देश बिगड़ता है। तो इसके लिए कोई एक स्कूल हम बनाते तो हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार बच्चों के बीच में सिमट कर रह जाते और पूरी लाइफ आप पढ़ाई करें, कुछ होता नहीं। ज़िंदगी में जो परिवर्तन आते हैं एक दो शब्दों से आते हैं। तो इसके लिए पूरे देश में भ्रमण किया जाए और पूरे देश के बच्चों को लाया जाए। उनको हमारे पास ज्ञान नहीं है, जो देश के जो समझदार लोग हैं उनको ला करके समझाया जाए। इसके लिए हम लोगों ने 10 फरवरी 2002 को पहली शिविर यहाँ लगाए थे, RashtraKathaShibir प्रारंभ किए। देश में जिस तरह से भागवत कथा, रामायण कथा होते हैं, उसी तरह से राष्ट्र कथा प्रारंभ किए। तो आचार्य चाणक्य का एक वाक्य समझ में आया, easy to get success but difficult to maintain it. किसी भी काम को करने से सफलता बड़े आसानी से मिलती है, लेकिन उसको लॉन्ग टाइम मेंटेन रखना वो बहुत मुश्किल होता है। तो अब उसको मेंटेन रखने के लिए ज़िंदगी के कुछ इथिक्स, वैल्यूज, कुछ प्रिंसिपल होने चाहिए। तो हमने जब काम करने का फैसला लिया तो 27 फरवरी 2002 को हम डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, केपीएस गिल, जोगिंदर सिंह और इसके साथ में एक मिल करके ये विचार किए। आज वो दुनिया में ये लोग नहीं रहे। तो प्यारे बच्चों, हमने ज़िंदगी के अपने पांच फैसले लिए। पहला फैसला ये लिया कि हम कभी सरकारी सहायता नहीं लेंगे। हमने जो इतने काम किए, गांव बनाए, स्कूल बनाए, उसमें भी एक रुपये कभी सरकारी फंड, जबकि 50% गवर्नमेंट ऑफ Gujarat सब्सिडी दे रही थी, हमने एक रुपये कभी किसी के पास जा कर के हाथ फैलाकर भीख नहीं मांगा कि हमें सहायता चाहिए।
पाँच हज़ार गाय रखी। उस समय दस रुपये एक गाय पर सब्सिडी मिलती थी, पचास हज़ार पर डे सब्सिडी मिलती थी, लेकिन हमने एक रुपये कभी सरकारी सहायता नहीं लिया। न हमने कभी सरकारी सहायता लिया और न कभी फॉरेन का फंड लिया। तो ज़िंदगी का पहला फैसला लिया था कि न हम कभी सरकारी सहायता लेंगे और न कभी फॉरेन का फंड लेंगे। ज़िंदगी का दूसरा फैसला हमने ये सोच समझ करके लिया कि हम कभी विद्या को बेचेंगे नहीं। कोई मुझे लेक्चर प्रवचन के लिए बुलाएगा तो उसके लिए फीस नहीं लेंगे। विद्या बेचना गौमांस खाने के बराबर है। हमें धर्मशास्त्र में बताया, ब्राह्मणे निष्कारणो धर्म षडंगो वेदोध्ययो जयस्य। ब्राह्मण का विद्वान का निष्काम कर्म है कि वो विद्या का प्रचार करे और उसे निःशुल्क सेवा लोगों के पास जाकर के करे। न कभी विद्या को बेचेंगे और न ही कोई मैन्युअर सिस्टम से, चालबाजी चालाकी से प्रचार प्रसार करेंगे, किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके या किसी प्रेस वाले को चाय पानी पिला करके या किसी को लॉन्च रिश्वत दे करके अपना आर्टिकल एडिटोरियल लिखाओ, वो मैं लाइफ में कभी करने वाला नहीं हूँ, चाहे कोई जाने या मत जाने। तो ये ज़िंदगी का दूसरा फैसला, आज तक ये कोई इसका प्रचार प्रसार विशेष नहीं है, तो ये फैसला हमने सोच समझ कर लिया था। ज़िंदगी का तीसरा फैसला था कि हम कभी कास्ट कम्युनिटी में विश्वास नहीं करेंगे, रीजनलिज्म क्षेत्रवाद में विश्वास नहीं करेंगे। जो सोचेंगे वो नेशन और ह्यूमैनिटी के विषय में सोचेंगे। आप एक दूसरे के विषय में सोचेंगे, उसके लिए कोई पर्टिकुलर कास्ट और उसकी सोसाइटी के लिए हम नहीं सोचेंगे और न इसके तरफ हम जाएंगे। जिंदगी का चौथा फैसला लिया, हम कभी धन इकट्ठा नहीं करेंगे और न ही कोई चेले चेली की फौज बनाएंगे। किसी को डोरा धागा बांधकर कंठी माला पहनाकर अपनी फॉलोइंग क्रिएट करना, वो मैं लाइफ में कभी नहीं। आज सत्रह वर्षों में मेरा कोई पीए नहीं है, मेरा कोई ऑफिस नहीं है। मुझे कहते हुए दुख भी है और गर्व भी है। आज साठ सत्तर वर्ष के पुराने बुजुर्ग इंसान जनरल मेहता साहब, सर एक मिनट आप लोग सामने खड़े होंगे। जन, ये यूनाइटेड नेशन में काम किए थे, आर्मी इंटेलिजेंस के डीजी थे। ये सारे लेटर हमारा बना देते हैं इस उम्र में और सारी बुक बना देते हैं। जहाँ भेजना सर इनको ईमेल कर दीजिए, इनको ये कर दीजिए, सब कुछ ये बेचारे इस एज में जा कर के करते हैं। और यहाँ आकर के, यहाँ मुझे कहते हुए बड़ा दुख है कि मुझसे भी ज़्यादा ये काम करते हैं। दीवालों पर चूना तक इन्होंने अपने हाथ से लगाया है, यहाँ के कलर भी इन्होंने खुद किया है। तो ऐसे स्थिति में आकर के आ, काम करते हैं और इनकी जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। तो ज़िंदगी का चौथा फैसला, हमने कभी बैंक में अकाउंट अपने नाम का नहीं खोला था। ये लास्ट ईयर डीमोनेटाइजेशन के बाद पैसे नहीं हुए तो एटीएम आदि की ज़रूरत पड़ी, तो इस उम्र में मैंने पिछली बरस अपने नाम का निजी अकाउंट खोला और उसके पास हमारे पास कोई बैलेंस नहीं था। और ज़िंदगी का पांचवा फैसला हमने लिया था कि मनुष्य है, उसकी कमजोरी होती है, अगर मैं ऐसे रह गया तो लाल पीले कपड़े पहनकर बदमाशी नहीं करूंगा, अगर मैं रह पाया तो ऐसे रह जाऊंगा, नहीं रह पाएगा तो शादी कर लूँगा, लेकिन पर्दे के पीछे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बना करके कुकर्म, मुंह काला करके कुकर्म नहीं करूंगा। तो ये ये पांच व्रत मैंने 27 फरवरी 2002 को लिया था और आज तक इन फैसलों पर हम कायम हैं। प्यारे बच्चों, इन 17 वर्षों की सफ़र में बहुत सी हमने ठोकरें खाई। लास्ट ईयर डीमोनेटाइजेशन का समय था, तीन हज़ार रुपये सब्जी वाले को किराया देने के लिए कैश नहीं होते थे। पिछले शिविर में हमको 59 लैक्स का नुकसान हुआ था। और ऐसे स्थिति में हिंदू, अब हमें जो सहयोग देने की बात है, समाज, मुसलमान लोग सहयोग इसलिए नहीं करते क्योंकि स्वामी जी हिंदू हैं, ईसाई लोग सपोर्ट नहीं करते क्योंकि वो हिंदू हैं। और हिंदू लोग का जो मेरा अनुभव है वो पांच जगह मदद करते हैं। या तो आपके पास कास्ट बेस हो कि बापू अपना छे, जातिवाद हो, महाराज जी हमारे धर्म के हैं तो आप कुछ भी करो चलता है, उनको मदद मिलती है। दूसरा, आपका रिलीजियस बेस हो, क्या आप धार्मिक संगठन बना लिए हो और लोग उनके साथ रहते हैं। मैं जब पहले शुरुआत की तो मैं धार्मिक लोग के खिलाफ बहुत स्पीच दिया करता था, नाम ले ले करके बोलता था, उसमें कुछ लोग जेल में भी हैं और कुछ ऐसे, और बहुत सभाएं करता था। देख स्वामी जी मेरे पास आए, बोले आप कितना भी हमारा विरोध करो हम पर कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है, लेकिन आप बहुत अच्छे इंसान हैं, नेक काम करते हैं, इसलिए हमें आपकी कभी बुरा सोच भी नहीं सकते। तो उन्होंने समझाया कि पब्लिक को क्या क्या चीज़ चाहिए और हम सब प्रोवाइड करते हैं, वो अलग बातें हैं। <coughs> तो प्यारे बच्चों, <coughs> या तो आपके पास रिलीजियस बेस हो, तीसरा या तो आप कथा करते हो वहाँ सपोर्ट करते हैं लोग, और चौथा या तो आप चमत्कार बताते हो जैसे आज जो निर्मल बाबा, साईं बाबा सब करते हैं, और पांचवा या तो आपके पास पावर हो। ये पांच चीज है तो आपको पैसा मिलता है, और नहीं है तो हमारे पास ये पांचों चीज नहीं है। इसलिए ये स्थिति मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूँ कि आप यहाँ आए हैं, ये आपका कैंपस है। हमारे लिए वीआईपी मंच पर बैठे हुए लोग नहीं हैं और हमारे लिए वीआईपी आप हैं, क्योंकि हमारा उद्देश्य आप हैं, हमारा उद्देश्य ये लोग नहीं हैं। हम आपके लिए रात दिन लगे हैं और आपके लिए सोचते हैं। तो इसलिए ये सोचना, ये सारा कैंपस आपका है, यहाँ का नुकसान आपका नुकसान है और यहाँ का फायदा आपका फायदा है। प्यारे बच्चों, आपको ये हमेशा सोचना है कि आप यहाँ आए हैं तो कुछ सीखने के लिए आए हैं। आपको इन आठ दिनों के अंदर अपने एक्सपीरियंस एक पेज में लिखना है। आप कॉपी पेन लेकर आए या नहीं आए हैं? तो आप ये चार बातें लिखिए, आपको क्या करना है। नंबर एक, हम यहाँ शिविर में जाकर के हमने क्या सीखा। आप इस पर एक पेज का अपना एक्सपीरियंस लिखेंगे कि हम यहाँ शिविर में आकर के हमने क्या सीखा। दूसरी बात, हमने यहाँ शिविर में आकर के क्या किया। हमने अच्छा किया, बुरा किया, किसी से लड़ाई किया, झगड़ा किया या किसी का सपोर्ट किया, हमने क्या-क्या गलत काम किए।
हमने अपनी गलतियों को क्या सुधारा? तो सबसे बड़ी चीज है जिंदगी में गलती को सुधारने की क्षमता पैदा करना। तो ये दूसरा काम आपको लिखना है, हमने क्या किया। तीसरी बात आप ये लिखिए कि हमको समूह में रह करके हमने क्या सीखा। आप घर में अकेले रहते हैं या दो चार लोगों के साथ रहते हैं, यहाँ इतने लोगों के साथ रह करके आपने क्या सीखा। और चौथी बात लिखिए कि हमारे जीवन का जो उद्देश्य है उसमें कुछ बनने के लिए यहाँ आना, आने से कुछ फायदा होगा या नहीं होगा, क्या उद्देश्य है, क्यों हम आए हैं। इन चार बातों पर हमें चार चार पेज आपके विचार चाहिए ताकि हम उसे पढ़ सकें, समझ सकें और अपने कामों में परिवर्तन ला सकें। लेकिन एक कठिन काम करने से समस्या समाज में ये आती है, या तो आप किसी पार्टी के साथ एसोसिएट होकर के काम करो, या तो आप फॉलोवर बना करके काम करो, या आप टीम बनाकर काम करो। अगर आप सही काम करना चाहते हैं तो समाज में वो चीज़ नहीं मिलती है सहयोग जो आप अपेक्षा रखते हैं। लेकिन फिर भी हम बड़े शुक्रगुजार हैं कि भारत सरकार के जिन लोगों ने हम पर विश्वास किया है, उन विश्वास को देख करके इन सारी कमजोरियां हम एक मिनट में भूलने के लिए तैयार हो जाते हैं। मुझे गर्व है कि मैं ISRO चेयरमैन, रात को दो बजे भी मैं उनको फ़ोन करता हूँ, फ़ोन उठाते हैं और कहते हैं स्वामी जी मैं आपका पीएस हूँ, आप जो कुछ बताया करो हम करने के लिए तैयार हैं। ये सम्मान मैं जानता हूँ बहुत बड़े लोगों को नहीं मिल सकता है। जब मैं जाता हूँ दिल्ली में बीएसएफ, सीआरपीएफ डीजी से मिलने के लिए, एनडीआरएफ डीजी से मिलने के लिए, तो मुझे गर्व होता है कि हमको नीचे तक बेचारे ऑफिस में जहाँ होते हैं छोड़ने आते हैं और कुछ तो आते हैं लेने के लिए भी आ जाते हैं। मैं समझता हूँ ये सम्मान देश में बहुत कम लोगों को मिलता होगा। पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी को ISRO जैसा संस्था हमको चीफ गेस्ट बनाया, तो मैं इससे समझता इससे बढ़ कर के कोई दुनिया का काम मेरे लिए कुछ भी नहीं है। अभी मैंने पूरे साल में पैरामिलिट्री फोर्सेस में लेक्चर दिए, आर्मी में जाकर के हमने बातें की, जो एक दिन तीन सौ पैंसठ दिन बच्चों ये शिविर है, शिविर को छोड़ करके मैंने कभी भी तीन बिस्तर एक बिस्तर एक तीन नाइट एक बिस्तर पर नहीं सोया है। मैंने पूरा साल भर का शेड्यूल 2017 में क्या किया है मैंने फेसबुक पर भी डाल दिया। तो लोग कहते साल भर आप करते क्या हैं, तो भी देखें हमने क्या किया है क्या नहीं किया है। एक एक मिनट का हम हिसाब रखते हैं। हमने किताबों में पढ़ा था कि क्षत्रिय लोग धर्म और ब्राह्मण की रक्षा करते हैं, उनका सम्मान करते हैं, साधु संत की रक्षा करते हैं। ये हमने किताबों में पढ़ा था। लेकिन जब मैं ऑनरेबल चूड़ासमा साहब के यहाँ लंच करने, डिनर करने या इनके मिलने के लिए जाता हूँ तो मुझे वो पढ़ी हुई बात सामने याद आती है कि कोई भी संत महात्मा इनके घर पर जाए तो वो सम्मान उनको मिलता है जो एक प्राचीन समय में कभी किताबों में लिखा हुआ था, वो आज के समय में हमें दिखाई पड़ता है। तो एक बार उस सम्मान के लिए सब लोग जोर जबरदस्त ताली बजाकर आप सम्मान करेंगे। प्यारे बच्चों, ये आंखें हमारी बहुत अभी 35 साल की उम्र में बहुत कुछ देख लिए हैं। जो जैसा दिखते हैं वो वैसा होते नहीं हैं, और जो जैसा होते हैं वो वैसा दिखते नहीं हैं। लेकिन चूड़ासमा साहब के यहाँ मिलने, मिनिस्टर बनने पर या कैसे भी रहने पर इनमें किसी भी प्रकार का कोई फ़र्क नहीं आता है। इनके अंदर मानवता, इंटीमेसी, ह्यूमैनिटी एक सामने से दिखाई पड़ती है। मैं चाहूँगा एक बार ज़बरदस्त ताली बजाकर सभी बच्चे ऑनरेबल मिनिस्टर का सम्मान करेंगे। अब हम अपने साथी जनरल जी डी बख्शी और प्रशांत कुमार मिश्रा जी से अनुरोध करूंगा, ये हमारे दोनों यहाँ के ट्रस्टी हैं, वो लोग आएंगे और ऑनरेबल मिनिस्टर का साल और साफा उड़ाकर सम्मान करेंगे। प्यारे बच्चों, हमारे एक ऐसे साथी हैं जो सुख दुख के हमेशा के साथी हैं और वो चट्टान की तरह हमारे साथ चौबीसों घंटा खड़े रहते हैं। 2013 की साल में आसाम में डीएचडी ग्रुप जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन था, वो लोग कभी भारत से और भारतीयता से अलग थे, वो भारतीय मुख्यधारा में आकर के जुड़े।
और उनके बच्चे इस शिविर में आना चाहते थे। और जब मैं उनसे मिला तो बच्चों की बड़ी इच्छा थी कि हम शिविर में जाएंगे और गुरुजी से मिलेंगे। वो बच्चे रात भर, एक दिन ट्रेन में नहीं मिली, फुल थी, दूसरे दिन स्टेशन पर बैठे रहे, लेकिन वो गुवाहाटी से अपने घर जाने को तैयार नहीं होते थे। याम जी यहाँ आए हैं, आसाम से याम जी हैं, याम प्रसाद आसाम से। प्यारे बच्चों, दिलीप नोनिसा डीएचडी ग्रुप के चेयरमैन थे। बच्चे स्टेशन पर बैठे थे और मैं बहुत दुखी था। वो कहते थे कि ये लोग गोली की बात समझते हैं, बात नहीं समझते हैं। रेलवे स्टेशन के मास्टर को शूट करना चाहते थे। हमेशा तो जरा जरा सी बात होती थी, प्रॉब्लम होती थी। मैंने रात को, मुझे याद है कि दो बजकर सैंतालीस मिनट पर, एक बजकर सैंतालीस मिनट पर, सॉरी, मैंने अर्जुन भाई को फ़ोन किया। हमने सोचा है ये बड़े लोग हैं, सो जाते होंगे, पता नहीं, बात एक बार कह के देखते हैं क्या होता है। एक बज के सैंतालीस मिनट पर मैंने फ़ोन किया कि अर्जुन भाई ये परिस्थिति है और बच्चे वहाँ से आना है। अर्जुन भाई ने उसी समय फ़ोन मेरा रिसीव किया, या नींद से जगे या जग रहे थे भगवान जाने, इन्होंने फ़ोन रिसीव किया और इन्होंने वहाँ पर ट्रेन में बोगियाँ लगवाई और वो बच्चे शिविर में आए। मैं देखा, मैं हिंदुस्तान से बहुत से पॉलिटिशियन से, ब्यूरोक्रेट से मिलता हूँ। लोग कहते हैं उनके डिक्शनरी में ना तो होता नहीं है, लेकिन वो परिणाम आता है। मैं बहुत खुश हुआ और उस दिन से मैंने सोच लिया कि जितने भी मैं कैंप करूँगा, हर कैंप में अर्जुन भाई ज़रूर आएंगे, और वो फैसला मैंने दिल से किया। <clears throat> प्यारे बच्चों, अभी शिविर लगा रहे थे, पिछले साल का तो कर्जा था। राशन वाले ने कहा कि स्वामी जी पिछले साल का बैलेंस, पिछले साल मेरे पास इनोवा गाड़ी थी, इनोवा गाड़ी मैंने राशन वाले को दे दिया और भी कर्जे लेके दिया। पिछले साल का भी आठ लाख रुपए उसका राशन वाले का अभी तक बाकी था। तो इस बार कहा पैसा नहीं मिलेगा तो हम राशन नहीं देंगे। तो मैंने अर्जुन भाई से रिक्वेस्ट किया कि हमें कुछ समय के लिए पैसे उधार दीजिए, आप कहीं से करवा दीजिए, हम फंड फाड़ा करके आपके पैसे को वापस करेंगे। इन्होंने बेचारे ने परसों के दिन राशन देने के लिए पैसे हमें उधार में दिए। एक बार इनका जोरदार ताली बजा करके आप लोग स्वागत करेंगे। मैं ऑनरेबल जनरल बख्शी और मिश्रा साहब से अनुरोध करूंगा कि वो आएंगे और अर्जुन भाई का सम्मान करेंगे।
हाँ हाँ। प्यारे बच्चों, हमारे देश की एक मैं ऐसी हस्ती से आपका परिचय कराना चाहता हूं जो आप उनके विचारों को और उनके कार्य को टीवी के माध्यम से जानते भी होंगे, लेकिन कोई भी भारत की सरकार बनती है, चाहे वो बीजेपी की हो, कांग्रेस की हो, कोई भी हो, हर प्राइम मिनिस्टर की ये सपना होता है, एक लक्ष्य होता है कि मैं एक बार ऑनरेबल जी पार्थसारथी से मिलूं और विदेश नीति के विषय में उनसे मिलकर के अपने ज्ञान को बढ़ाऊं। मुझे गर्व है कि ऐसे महान चिंतक विचारक हमारे बीच में मौजूद हैं। मैं श्री बख्शी साहब से, मिश्रा साहब से, जनरल साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, मेहता साहब आएंगे और पार्थसारथी साहब का सम्मान करेंगे और हम भी करेंगे साथ में।
અત્યારે આવીને વાત કરી આ વાત. રેલવે એવી છે કે ડાયનાસોર જેવું છે. માલુમ મારો ને તો એને મહિને દી તમને કહો કે કામ થઈ જાય. અને એટલે બહુ અઘરું હાલ. છેક ઉપરથી આવે પછી નીચે નીચે જવાબ જ કોઈ પણ ના મોટું ઓર્ગેનાઇઝેશન બહુ છે. હા એ થઈ પણ જાય. વાળાને ખબર ના પડે.
બે મહિને ખબર પડે. દાખલા તરીકે સરકાર કોઈ અત્યારે વ્હીકલમાંથી બોલતો તો વ્હીકલ વનમાં છ વખત દીધા. આપણા વિધાનસભામાં અમારે આ મુદ્દો આવે મારું છે ને તો કરવાનું છે, આમ ના કરવું. જેમ ડીઝલની ભેળસેળ થાય ને
प्यारे बच्चों, पार्थ सारथी साहब तो खुद भी आए, साथ में अपनी बेटी को ले आए और अपने पोते को भी ले आए ताकि उसको भारतीय भारतीय संस्कृति के विषय में समझ बढ़े और पूरे परिवार के साथ यहाँ पर आए।
તો થઈ જશે.
तो एक बार देखिए, अपनी इनको चिंता है कि हमारे बच्चे अपनी संस्कृति सभ्यता को न भूलें, इसलिए उनको सोमनाथ भी ले जाएंगे और यहाँ भी लाए ताकि इसको कुछ समझ में आए, ज्ञान बढ़े। अब मैं जनरल साहब से अनुरोध करूंगा, हमारे बहुत ही आदरणीय डीआईजी CISF का जिसका सपोर्ट रहता है, और पिछले साल इनके CISF के हर ट्रेनिंग सेंटर में जाकर के मैंने लेक्चर दिया और जगह-जगह जाकर इनके जवानों को, अफसरों को मिला। मैं ऑनरेबल राजू साहब से अनुरोध करूंगा कि वो यहाँ आएंगे और जनरल साहब आप साहब का, अ, साल से सम्मान करेंगे। ये पगड़ी तो नहीं पहनेंगे चूँकि फोर्स के लोग हैं, तो सर जनरल साहब आप भी हो जाए साथ में। और अब हम बिना समय वक्त, प्यारे बच्चों, अब ये वक्त आ गया है कि मैं विचार करूं कि ये कैंप में जारी रखूं या मैं बंद करूं। ये 20वां कैंप है और इस बार मैं काफ़ी टूट चुका हूं। खैर, कुछ सरकार जो लोग बैठे हैं सरकार में उनके व्यवहार से या जो कुछ समाज में है उनके व्यवहार से क्या होगा, ये चिंतन का विषय है। लेकिन खैर, ये बातें आपसे न कह के मैं यही स-, समाप्त करता हूँ और मैं ऑनरेबल मिनिस्टर से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो आएँ और अपने विचार को रखें।